प्रेगनसी में बेसिक कितने सोनोग्राफी करने हैं? बेसिकली पहला सोनोग्राफी आता है अरली प्रेगनसी में जिसमें आपके बेबी का हार्ट बीट चेक हो जाएंगा आपको कितने विक्स कम्पलीट हुए है वो भी पता चलेगा Second important sonography आती है आपकी third month के end में जिसको हम लोग anti scan बोलते हैं जिसमें आपकी baby का neck का thickness check होता है प्लस आपका baby का spinal cord ठीक से develop हुआ है नहीं वो बता चलता है Third important sonography आती है आपकी fifth month में जिसको हम लोग animal scan बोलते हैं जिसमें baby को पूरा head to toe check करते हैं उसके सभी organs ठीक से बने हैं या नहीं Fourth important sonography आता है आपके seventh month के end में जिसको हम लोग growth scan बोलते हैं जिसमें आपके baby का position है पानी है और baby का weight check होता है And last important sonography आती है आपके ninth month में around साढ़े-8 मेने के आसपास जिसको हम लोग doppler sonography बोलते हैं जिसमें आपके baby के embilical cord का, baby के brain का और baby के heart का blood flow check होता है तो pregnancy में cool मेला के आपको कम से कम ये 5 sonography तो करने ही है